आजकल युवा डिप्रेशन जैसी गंफीर बीमारी का शिकार हो रहे हैं। डिप्रेशन शब्द अपने आप में बहुत डरावना है। इस डिप्रेशन के कारण लोग खुद को अलग थालग महसूस करते हैं और दुनिया से दूर चले जाते हैं। आध्यात्मी ग्रंथों में भी दुनिया से अलग होने की भावना को बैराव का नाम दिया गया है। लेकिन बैराग और डिप्रेशन दोनों के अलग-अलग मायने हैं। भले ही इन दोनों शब्दों के ब्याख्यान सुनने में एक जैसे लगते हों लेकिन इनका आंतरीक अर्थ एक दूसरे से बिलकुल अलग है। इसका उले गुर्बानी समय तमाम पुरातन ग्रंथों में किया गया है। बैराग और डिप्रेशन में क्या अंतर है। चलिए गुर्बानी की मदद से जानने का प्रयास करते हैं। आगे बढ़ेंगे। उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। और वीडियो को लाइक करें। बैराग का हिंदी अर्थ वैराग्य होता है। बेसिक्स औप सिख्षी के अनुसार वे राग शब्द राग सब्द से आया है जिसका अनुवाद प्रेमियाई लगाओं के रूप में किया जा सकता है। राग शब्द के पहले बै लगाने पर राग शब्द का अर्थ विहीन हो जाता है। इस परकार वैराग शब्द का अनुवाद अलग-अलग किया जा सकता है। वैराग सकरात्मक है। यह एहसास है कि यह दुनिया दोसों से भरी है और एक दिन वह सब कुछ जो कोई देखता जानता है, समाप्त हो जाएगा। बैराग में रहने वाले लोग आत्म ग्यान की ओर जा रहे हैं। दूसरी ओर डिप्रेसन की विशेस्ता लगतार उदाजी की भावना और रुची की हानी हो सकती है। जो वेक्ति को नियमित गतिविदियों में शामिल होने से रोकती है। बैराग और डिप्रेसन में अंतर करने के लिए कोई भी वेक्ति गुर्वानी का सहारा ले सकता है। गुरु रामदास्ची महराज अपनी बार्णी में कहते हैं कि बैराग या एक ऐसे वेक्ति को बुला रहा है जो बैराग के अनुभों से गुजट रहा है। जब कोई किस सुनकर मेरा मन हरसित हो गया है। जब हम किसी को आते हुए सुनते हैं तो हम जीवन के वास्त्वी के सार को महसूस करने के लिए समगर और उत्साहित महसूस करते हैं। अंकार खत्म होने लगता है और हमें पूनता का एहसास होने लगता है। हमें ऐसा एहसास होने लगता है मानो हम इसका एक हिस्सा है और हम वास्तों में जीवन के वास्तवी के सारकानु हो करने की संभावना से रुमान चीत हो जाते हैं इस प्रकार वैरागी एक साधक है जो उत्साह से भरा हुआ है जबकि एक व्यक्ती जो उदास है उसमें आम तोर पर प्रेणा और उस लालसा की कमी होती है जो एक वैरागी में होती है दूसरी और एक वैरागी मन ही मन सोचता है कि क्या मुझे सोने जाना होगा और वे अगली सुभा उठने का इंतिजार नहीं कर सकते गुरू रामदास ची कहते हैं कि मन उत्सुक है और इस उत्साह में आप किसी चीज की और काम कर रहे हैं आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्टन में जरूर बताएं